आप सभी का स्वागत है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑनलाइन एग्जाम के चक्कर में भूल गए हैं कि NEET 21 O M R sheet offline pen से आप सभी को सर्कल लगाना है। अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आप सभी डेली ऑनलाइन टेस्ट दे रहे होंगे। क्या आप सभी ऑफलाइन ओ एम आर सीट पे टेस्ट दिया है या नहीं दिया है? अगर आपने दिया है अच्छी बात है, नहीं दिया है तो आपने मिस्टेक किया है। तो अभी भी मिस्टेक को सुधारने का टाइम है। मेरा मानना है कि ओ एम आर फिलअप भी सिलेक्शन का एक फैक्टर है, क्योंकि अगर आप सभी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा इसको फिलअप करने में, जिसकी वजह से आपका क्वेश्चंस बहुत सारा छूट जाएगा। मैं आप सभी को ओ एम आर को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस बताने वाला हूं, जो कि खुद ऑफिशियली एन टी ए ने जारी किया, उसी को बताऊंगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो फिर मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि 10 से 15 टेस्ट 3 आवर का दें, जो कि ऑफलाइन आप सभी खुद ओ एम आर सीट पे दें आप सभी। और मैं आप सभी को बता दूं कि इस सैंपल को अपने telegram पे अपलोड कर दूंगा, स्मार्ट नौकरी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन करें, वहां से डाउनलोड कर लें। अगर नहीं देते हैं तो आप सभी को वहां पे या तो गलती करेंगे फिलअप करने के दौरान, या क्वेश्चन छूट जाएगा इसको फिलअप करते करते। तो आप डिसाइड करें आपको क्या करना है। अब मैं आप सभी को कुछ इंस्ट्रक्शंस बता देता हूं।
आप जो देख पा रहे हैं ये ओ एम आर सीट एक स्टूडेंट्स का है और मैं आप सभी को बता दूं कि एग्जाम सेंटर पे आप सभी को सेम ओ एम आर सीट मिलेगा। तो कैसे कैसे फिलअप करते हैं आप सभी को इसमें बताने जा रहा हूं कि सर्कल कैसे लगाना है। ये रहा करेक्ट मेथड और ये रॉन्ग मेथड। तो फ्रेंड करेक्ट में देख पा रहे हैं ये सर्कल कंप्लीट लगाया गया है और बाकी किसी भी सर्कल में सपोज 21 नंबर क्वेश्चन है, ये चार आपको ऑप्शन मिलेंगे, तो सिर्फ एक में ही सर्कल लगाया गया है, बाकी तीन में टच नहीं किया गया है। अगर बाकी सपोज किस इस तरीके से आप अगर सर्कल लगाते हैं तो इस क्वेश्चन को स्कैन जो मशीन करता है स्कैन नहीं कर पाएगा। अगर एक क्वेश्चन में दो सर्कल लगा दिया आपने तो इस क्वेश्चन को भी मशीन स्कैन नहीं कर पाएगा और ये क्वेश्चन आपका ऑटोमेटिक गलत हो जाएगा। तो आप सभी करेक्ट मेथड और रॉन्ग मेथड में कंपेयर कर लें, एक बार अच्छे से देख लें। अब मैं आप सभी को बताता हूं कि ओ एम आर सीट को फिलअप कैसे करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले आप सभी को सेंटर नंबर को फिलअप करना है। सेंटर नंबर जिस सेंटर में आपका एग्जाम है, एडमिट कार्ड में आपका सेंटर नंबर लिखा होगा। तो फ्रेंड ये रहा एडमिट कार्ड और यहाँ पे देखिए टेस्ट सेंटर नंबर लिखा गया है। आप सभी अपने अपने एडमिट कार्ड में देख सकते हैं। कभी 6 डिजिट का होता है, कभी 7 डिजिट का होता है, उस हिसाब से कॉलम दिया जाता है। तो यहाँ पे आप सभी को वही सेंटर नंबर लिखना है। उसके बाद आप सभी को मिलेगा रोल नंबर। तो रोल नंबर जो आपके एडमिट कार्ड पे है उसी वही रोल नंबर यहाँ पे आप सभी को फिलअप करना है। उसके बाद टेस्ट बुकलेट नंबर आप सभी को फिलअप करना है। टेस्ट बुकलेट नंबर कहाँ पे होता है मैं आप सभी को बता देता हूँ। ये रहा NEET का क्वेश्चन पेपर और यहाँ पे लिखा गया है टेस्ट बुकलेट नंबर, ये रहा। आप सभी को राइट अपर साइड कॉर्नर पे मिल जाएगा आपके क्वेश्चन पेपर पे। इसी को वहां पे आप सभी को फिलअप करना है।
और ये रहा टेस्ट बुकलेट कोड, यहाँ पे आप सभी को कोड लिखा होगा। सभी स्टूडेंट्स को अलग अलग कोड दिए जाएंगे, P one, P two, Q one, Q two, Q three, double A, double B, double C, अलग अलग आप सभी को टेस्ट बुकलेट कोड मिला मिलेगा। तो टेस्ट बुकलेट नंबर आप सभी को यहाँ पे फिलअप करके, ये जो ब्लर किया गया है यहाँ पे फिलअप करना है और इसमें सर्कल लगाना है। और यहाँ पे टेस्ट बुकलेट कोड, सपोज ये क्यू थ्री है, बस आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको सर्कल लगा देना है। और फ्रेंड मैं आप सभी को बता दूं, जब सर्कल लगाएंगे तो अच्छे से लगाएंगे। ये जिस स्टूडेंट्स का है इसने यहाँ पे गलत कर रखा है, ध्यान से देखें, यहाँ पे क्रॉस कर रखा है। इस तरीके से आप सभी को नहीं करना है। इस तरीके से करते हैं तो शायद जो स्कैन मशीन करेगा स्कैन नहीं कर पाएगा और आपका कंप्लीट रॉन्ग हो जाएगा। तो सबसे most important roll number, test booklet number, centre number, ये टेस्ट बुकलेट कोड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब तक आप इसको फिलअप नहीं करेंगे तब तक आगे का प्रोसीजर काम नहीं हो पाएगा। और यहाँ से एक नंबर क्वेश्चन से आप यहाँ से क्वेश्चन वन टू यहाँ पे देखिए वन एटी तक आप सभी को यहाँ पे दिया गया है। तो इसमें आप जो आंसर क्वेश्चंस आंसर सही करेंगे, इसमें आप सभी को सर्कल लगाने हैं वन टू वन एटी तक। सबसे नीचे आप सभी को मिलेगा, आप सभी को कैंडिडेट को लेफ्ट हैंड का इंप्रेशन देना है। उसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट अपना नाम लिखेंगे और नीचे सिग्नेचर करेंगे। दो यहाँ पे बॉक्स दिया गया है और यहाँ पे जो टीचर्स वहाँ पे मौजूद होंगे इनविजिलेटर, उनका सिग्नेचर यहाँ पे होगा। और ये रहा क्यूआर कोड। इसमें मैं आप सभी को बता दूं, इसमें आप सभी का इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस क्यूआर कोड में है, जो कि मशीन स्कैन खुद से करेगा। तो मैं आप सभी को एक बात बोलूंगा कि friend, centre number, roll number, test booklet code, इस तीन चीज़ को काफ़ी केयरफुली आप सभी को फिलअप करना है। आप सभी को बहुत टाइम दिया जाएगा एग्जाम सेंटर पे इसको फिलअप करने के लिए। और ये सभी जो नीचे का देख पा रहे हैं, इसमें आप सभी को आंसर देना है। इसमें I hope आप सभी समझ गए होंगे।
आप सभी ने देखा और समझा भी। तो अभी भी टाइम है, 10 से 15 जरूर आप सभी ऑफलाइन टेस्ट दें, ओ एम आर खुद से फिलअप करें। 2 से 3 दिन का डिफरेंस में आप सभी इसको दें, इजली महीने में खत्म हो जाएगा। 10 टेस्ट तो आप दे ही देंगे। आपको डिसाइड करना है देना है या नहीं देना है। मैंने आप लोगों को बता दिया और ये बहुत जरूरी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो बस मुझे आप लोगों को इतना ही बताना था। Thanks for watching.